Hello students, good morning बेटा। आपकी क्लास प्लस टू है और आज हम आपका लास्ट प्ले है जो द Monkey Paws वो करने जा रहे हैं, जो डब्ल्यू डब्ल्यू जैकॉब्स ने लिखा है। तो it is a story full of horror, ये पूरी डरावनी स्टोरी है। The atmosphere of mystery suits the theme and incidents of the play. जो एटमॉस्फेयर है मिस्ट्री का थीम को सूट करता है और इसमें जो इंसिडेंट्स है प्ले के वो बताए गए हैं। It deals with the magical powers of monkey's paw. इसमें मैजिकल पावर है जो मंकी के पाव की वो बताई गई है। An old Indian fakir has put a strange spell on the paw. एक ओल्ड इंडियन फ़कीर है जो कि मंकी के पाव को लेके घूम रहा है। It can fulfil three different wishes of three different individuals. वो कहता है कि ये पाव है जो मंकी का वो तीन डिफरेंट विशेस अलग अलग लोगों की पूरी करेगा। It proves that man's destiny is very powerful. उसने प्रूव किया कि मैन की जो डेस्टिनी है वो पावरफुल है। If everybody tries to change his destiny, कहता है कि अगर कोई भी ट्राई करे उसकी डेस्टिनी को चेंज करने की, he has to suffer lot, उसको बहुत ज़्यादा दुख होंगे। The play is very beautifully constructed. Play बहुत अच्छे से कंस्ट्रक्ट किया गया है। While reading it we feel frightened. और जब हम इसको पढ़ते हैं तो हमें बहुत डर लगता है। We hold our breath in suspense. हम सस्पेंस से अपनी सांस को रोक लेते हैं भी आगे क्या होगा। We move in an atmosphere of mystery and supernaturalism. और हम एक ऐसी दुनिया में चले जाते हैं जहाँ पे मिस्ट्री है, सुपर नेचुरलिज्म है, मतलब कि भूत प्रेत की कहानी है सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं बताऊँ तो। तो <clears throat> प्ले शुरू करते हैं। Mr and Mrs White with their son Robert, sorry Herbert live in a small cottage in an out of the way place. Mr and Mrs जो वाइट है वो अपने लड़के है, जो लड़का है हर्बर्ट, उसके साथ एक घर में रहते हैं जो कि शहर के बाहर है। The members of the family love one other very much. Family के मेंबर आपस में एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं। It is a cold weather night, बहुत ठंडी रात है। Mr White and his son are playing chess. दोनों बाप बेटा चेस खेल रहे थे। Mr White is losing the in the game. Mr White है जो वो लॉसिंग द गेम, वो गेम में हार जाता है। Herbert is satisfied with the move that he has made. Herbert is satisfied with the move that he had made. जो उसने चाल चली थी उससे वो सेटिस्फाइड हो गया था। There is a shaped lamp on the table. और टेबल पे एक लैम्प जल रहा था। The door is tightly shut और डोर अच्छे से बंद था। The curtains of the window are drawn. Curtain जो थे विंडो पे लगे हुए थे। But a fast wind is blowing outside. पर हवा बाहर बहुत तेज़ चल रही थी। The sound of the whistling of the wind can be heard. बाहर हवा चलने की आवाज़ सुनाई दी सुनी जा सकती थी। Mr and Mrs White and their son Herbert all are waiting for a family friend. वो तीनों बैठ के किसकी वेट कर रहे थे? अपनी फैमिली फ्रेंड की वेट कर रहे थे। He is an army man. वो आर्मी मैन था, एक आर्मी में काम करता था उनका friend.
He is a sergeant major Morris. उसका नाम क्या था? Major Morris. He are is return from India. वो इंडिया से वापस आ रहा था। The Whites are fed up with their lovely lie lonely life in his remote remote place. Whites को फेडअप फेडअप मतलब छुटकारा मिलना, उनको अब लोनली लाइफ से छुटकारा मिल जाएगा जो वो एक रिमोट मतलब खाली जगह में रहते थे। Mister White is anxious about playing back paying back a debt of two hundred pounds for buying the house in which they live. अब मिसेस वाइट है जो वो बहुत परेशान था कि उसने जो 2000 पाउंड का कर्जा लिया था इस घर को खरीदने के लिए, वो उसने वापस करना था। Herbert works in a factory, उनका लड़का फैक्ट्री में काम करता था, which makes electric electrical good, जहाँ पे जो बिजली के सामान बनाए जाते थे। He is very affectionate towards his parents, वो अपने पेरेंट्स को बहुत प्यार करता था। He assures his father that he will work very hard and pay back the debt taken from the house. वो अपने फादर को यकीन दिलाता है कि मैं बहुत मेहनत करूँगा और जो हमने 200 पाउंड जो हमने लिया था कर्जा, वो वापस कर देंगे। At some time a knock at the door is heard. कुछ समय बाद अब वो तीनों तीनों बैठे अपने फ्रेंड की वेट कर रहे हैं तो दरवाज़ा खटखटाता है। Sergeant major Morris enters the house. अब उनके घर पे वो गेस्ट आ गया। His left arm is missing, उसकी जो लेफ्ट आर्म थी वो गायब थी। He has lost it in the war, वो मतलब युद्ध में लड़ते हुए उसकी एक बाजू टूट गई थी। He had served in India, वो इंडिया में सर्विस करता था। He has some knowledge of the Indian fakirs, उसको कुछ इंडियन फ़कीर्स की नॉलेज थी। इंडियन सुपरस्टिशियस एंड मैजिक, जो इंडिया में जादू टूने टूने होते हैं उनका उसको पता था। The Whites and sergeant major Morris start talking about the weather, दोनों आपस में जो मौसम है उसकी बातें करते हैं। दे ड्रैंक वाइन, वाइन पीते हैं। Then they start talking about black art, फिर वो काले जादू की बातें करते हैं। Morris tells the Whites that he has a mysterious magic paw, फिर वो उनको बताता है मॉरिस कि मेरे पास एक बहुत ही मिस्टीरियस मैजिक पाव है। It is a dry paw, बहुत ड्राई है, सूखा हुआ है। Spell has been put upon it by an Indian fakir. कहता है ये मुझे किसने दिया था? एक इंडियन फ़कीर ने दिया था। It proof that proves that faith rules the action of a man. It can grant three wishes of three different persons. कहता है ये जो पाव है मंकी का वो तीन अलग अलग लोगों की तीन विश पूरी करेगा। From him he got the paw, मैंने उससे ये पाव लिया। The fulfilment of the wishes brings grief of the people person concern concerned. Morris wants to sell the monkey's paw to someone but he did not have a customer. अब जो मॉरिस था वो पाव किसी को बेचना चाहता था पर कोई उसको कस्टमर नहीं मिल रहा था। By chance Morris threw the monkey paw into the fire. तो उसने क्या किया, वो पाव जब किसी ने खरीदा नहीं तो उसने उसको आग में फेंक दिया।
Mister White tells interested in the powers powers of the monkey's paw. अब जो वाइट था वो उसके बारे में सुनना चाहता था कि वो मंकी पाव क्या चीज़ थी। So he at once takes it out of the fire. तो उसने क्या किया, जल्दी से उसको आग से निकाल लिया। Morris warns Mister White about the dangers of the monkey paw. Morris कहता है कि ये इसका खतरा भी है, अगर ये विश पूरी करता है तो उसका खतरा भी है। He ask him not to have it but Mister White insist on having it. अब वो मॉरिस कहता है कि नहीं ये तुम मत रखो, ये खतरनाक है, पर मिस्टर वाइट उसको रखना चाहता है। Unwillingly Morris agree to give the paw to Mister White. तो ना चाहते हुए भी मॉरिस है जो मिस्टर वाइट को वो पाव दे देता है। Then he tells Mister White how to hold the paw in his hand while making the wish. अब वो मॉरिस है जो वाइट मिस्टर वाइट को बताता है कि अगर तुमने कोई विश पूरी करनी है तो इस पाव को कैसे पकड़ोगे हाथ में। Then Morris leaves. तो मॉरिस वहाँ से चला जाता है। बिफोर लिविंग, जाने से पहले he warns Mister White against the use of the monkey's paw. तो वॉर्न करके जाता है कि कोई ऐसी विश मत मांग लेना, इसका खतर खतरनाक भी है ये। Mister White is very happy to have the monkey paw. अब मिस्टर वाइट बहुत खुश हुआ मंकी पाव को लेके। He is much excited about it, बहुत एक्साइटेड था। Herbert of course has no faith in the power of the monkey paw. अब हर्बर्ट जो था वो नई जनरेशन का लड़का था, उसको इन चीज़ों में यकीन नहीं था। He makes fun of his father for believing in power, in its power. तो वो अपने पापा से मजाक करने लगता है कि आप किन बातों पे विश्वास कर रहे हो। He has to go on night duty. वो अपनी नाइट ड्यूटी पे चला जाता है Herbert. Before going on duty, duty पे जाने से पहले अपने फादर को कहता है कि वो टू थाउजेंड पाउंड्स की विश मांगे, हंड्रेड पाउंड्स की, ताकि उनका जो दो हज़ार का पौंड का जो है कर्जा वो उतर जाए। Mister White holds the holds the paw in his hand. वो पाव को हाथ में पकड़ता है और विश माँगता है। There is a crash on the piano. तो तभी पियानो टूट जाता है। एट द सेम टाइम तभी मिस्टर जो वाइट होता है गिव्स आउट अ क्राई, तो चीख मारता है वो। He lets the paw drop, उससे पाव गिर जाता है। The paw make some movement in the hand. Paw कुछ मतलब जब उस वो विश माँगता है तो पाव उसके हाथ में हिलने लगता है। ही ड्रॉप्स द, वो पाव है जो उसको गिरा देता है, नीचे ज़मीन पे गिर जाता है उससे। The on the ground out of fear there is no money in sight. उसके सामने कोई भी पैसा नहीं होता, उसने तो दो हज़ार रुपया मांगा था ना। Everyone feels disappointed, सभी निराश हो जाते हैं। Herbert's duty in the factory starts at midnight. उसकी रात को बारह बजे ड्यूटी शुरू होनी थी। ड्यूटी पे जाने से पहले वो मंकी पाव से मजाक करता है। वो अपने फादर को कहता है कि he will find find two hundred pounds tied up in the middle of the bed. कहते हैं कि वो मजाक करते हैं कि देख लो कहीं आपने विश मांगी हो तो आपके बेड के बीच में ना पड़े हों पैसे। After the departure of the Herbert, जब हर्बर्ट चला जाता है, मिस्टर वाइट दरवाज़ा बंद करते हैं, lock it up from the inside और अंदर से बंद कर लेते हैं। He finds the upper bolt rather stiff, then he begins to see Faces in the fire. Mrs White tells her husband to spend the night calmly. तो मिसेस वाइट, उनकी वाइफ होती है जो वाइट, वो कहती है कि कोई बात नहीं, आप शांति रखो, धैर्य रखो, सब ठीक हो जाएगा। The day dawns, अब दिन चढ़ता है नया। The table is laid for breakfast, table table पे ब्रेकफास्ट रखते हैं। Herbert is expected to come back home after his duty. Herbert है जो वो घर जाने के लिए तैयार होता है कि अब मैं ड्यूटी कर ली तो घर जाऊंगा। Mister White says that Herbert must be near the graveyard. Mister White कहता है कि हर्बर्ट है जो वापस आ रहा होगा, ग्रेवयार्ड के पास पहुंच गया होगा। He says that he could not sleep the previous night because he was thinking of the monkey paw. वो कहता है कि वो तो सारी रात सो नहीं सका क्योंकि वो तो Monkey Paw के बारे में सोचता रहा। They talk of the monkey's paw and the amount of two hundred pounds. वो आपस में बातें कर रहे थे। In the meantime a letter is seen to drop in the letter box. तभी एक लेटर आता है। The postman knock the door. Postman दरवाज़ा खटखटाता है। The letter contains the receipt for interest on the loan of two hundred pounds he received. उस लेटर में क्या होता है कि दो सौ का जो रिसिप्ट होती है भी दो दो सौ रुपया आपका जो लोन का था वो उनको मिल गया है जिनसे लोन लिया था। He does not bring a cheque for this moment. They again start waiting for their son. वो दोबारा फिर से अपने बेटे की वेट करने लग जाते हैं, वो पहुंचा नहीं घर। Very soon they hear the mysterious movements of a stranger outside their house. तब उनको कई लोगों की आवाज़ें सुनाई देती हैं बाहर। He has come from the firm where Herbert is employed. वो वहाँ से आए थे लोग जहाँ पे हर्बर्ट काम करता था। He brings the sad news. वो एक दुखी खबर लेके आए थे कि उनका सन हर्बर्ट है जो वो फैक्ट्री के एक व्हील में आ गया था, चक्के में आ गया था और वो मारा गया। The firm has send a cheque for two hundred pounds as compensation for his service of the firm. तो लो जो उस फैक्ट्री का मालिक था उसने वो उनको दो हज़ार पाउंड का चेक भेजा था कि उसकी जो उनके बेटे की जो डेथ हो गई है उनके फैक्ट्री में काम करते हुए, तो इसकी वजह से उनके घर वालों को दो सौ रुपया दिया गया था। दस there wish है फॉर, इसलिए उनकी विश जो है वो पूरी हो गई थी दो सौ पाउंड की। बट there उन्होंने इस विश में अपने सन को गंवा लिया था। इससे उन दोनों हस्बैंड वाइफ बहुत ज़्यादा दुखी होते हैं। After the death of their son, जब उनके सन की डेथ होती है, Mr and Mrs White feel very lonely and miserable. दोनों बहुत दुखी होते हैं और अकेले रह जाते हैं। They find no purpose in living. अब उनका बेटा चला गया तो उनके पास तो कोई लिविंग का पर्पज़ ही नहीं है। एक रात मिसेस वाइट को याद आता है Monkey Paw. They can still have two more wishes. वो कहते हैं हमारे पास तो अभी दो विशेज़ और पड़ी हैं। वो अपने हस्बैंड को कहते हैं कि आप Monkey Paw से अपने बेटे की ज़िंदगी दोबारा मांग लो। मिस्टर वाइट ऐसा करने से पहले तो मना कर देता है, बट मिसेस वाइट जब उसको प्रेशराइज करती है तो वो तैयार हो जाता है। वो उसको डर लगता है he will not be able to bear the sight of their son with the mutilated body.
अब वो अपने जो सन की कटी हुई बॉडी को देखना, देख नहीं सकता, पर वो अपनी वाइफ की प्रेशर के आगे बेबस है। So he has to agree, वो मान जाता है। वो सेकंड विश मांगते हैं कि हमारे बेटे हर्बर्ट की लाइफ वापस कर दो। दरवाज़ा soon a loud knocking is heard at the door of their house. तब ज़ोर ज़ोर से आवाज़ सुनाई देती है दरवाजे पे। Miss Mrs White is certain that her son Herbert has come. तो मिसेस वाइट को लगता है कि उनकी विश पूरी होगी, उनका लड़का वापस आ गया। She wents to to open the door, वो जाके डोर खोलती है। Mister White tells Mrs White not to open the door lest she should see the ghost of Herbert will be with a mutilated body. तो मिस्टर वाइट मिसेस वाइट को कहता है कि डोर मत खोलना क्योंकि बाहर हर्बर्ट का जो भूत है वो खड़ा है। The knocking at the door becomes louder. जब वो दरवाज़ा नहीं खोलते तो दरवाजे का जो शोर बढ़ता जा रहा है। Mrs White struggle with the upper bolt which is very stiff. अब मिसेस वाइट उस दरवाजे पे को ज़ोर से पकड़े हुए है। She is not able to open the door, वो डोर नहीं खोलना चाहती। Mister White is in the meantime makes a third wish with the monkey paw. फिर वो तीसरी विश माँगता है, वो विश करता है ही विशेज़ हर्बर्ट डेड। वो कहता है कि हर्बर्ट जो जिंदा किया था Monkey Paw ने वो फिर से मर जाए। As he makes the wish, जैसी वो विश पूरी होती है दरवाज़ा खटखटाना बंद हो जाता है। Mrs White open the door, Mrs White door open करती है पर हर्बर्ट वहाँ पे नहीं होता। थर्ड विश की वजह से वो वहाँ से चला जाता है। There is nothing but moonlight and emptiness outside. अब बाहर क्या था? कुछ भी नहीं था, मून लाइट थी और सिर्फ एम्प्टीनेस मतलब खाली खाली था बिल्कुल बाहर। तो इस तरह से ये एक Monkey Paw एक पावरफुल चीज़ थी जिससे तीन तरह की विश पूरी होती थी। तो वो विश पूरी, एक विश पूरी हुई जिसके बदले में उसने उनका लड़का ले लिया था। लड़का वापस आया पर वो जिंदा होके नहीं आया, उसका घोस्ट आया। और तीसरी विश उन्होंने मांगी कि वो उनका लड़का लड़का नहीं है, एक्चुअल में वो घोस्ट है, भूत है, तो इसलिए उसको मार दिया जाए। ठीक है, तो ये आपकी स्टोरी थी। उम्मीद है आपको समझ में आ गई होगी। कहीं से कोई प्रॉब्लम लगती है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। ओके बेटा, ओके, बाय बाय।